है ऐलो स्टुदेंट्स मैं संदीर श्री वास्तो के ल पलाटेक्निक रूड़की से आज हम पढ़ेंगे डिश्टल इलेक्ट्रोनिक्स और माइक्रो प्रोसेसर जो हमारा इलेक्ट्रिकल फॉर्स एम का सब्जेक्ट है तो इसके अंदर दो पोर्षन है डिश्टल इलेक्ट्र माइक्रोसेसर और थोड़ा सा फोरिश्ट माइक्रो सेसर पढ़ेंगे तो सब्से पहले हम की बात करते हैं और कैसे उनका होता है कैसे उनको हम addition, subtraction, multiplication उन numbers का अलग-अलग techniques होती है तो सबसे पहले हम बात करते है जो हम day to day life में number system use करते है decimal number system की day to day life में जो number system use करते हैं उसको हम क्या बोलते है decimal number system decimal number system क्या होता है decimal number system में 10 digits का combination होता है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यह 10 digits होती है इनका combination होता है और हम जो भी number हम अपनी daily life में यूज़ करते हैं लिखते हैं वो इन 10 combination से मिलके ही बनता है जैसे आप कोई भी number ले लिज़े 1827 1827 यह जो एक four digit का number हमने लिखा है इसमें जो चारो digits हुई है चार symbols हुई है वो इन 10 symbols के combination में से ही यूज़ किया है इसके लावा कुछ नहीं है हम जो भी number चाहिए कितना बड़ा भी number लिख लिज़े आप two three four one three कोई भी number आप लिखना चाहते हैं वो इन 10 digits में से ही कोई number का combination बनेगा ठीक है तो डेसीमल नंबर सिस्टम क्यों बोलते हैं क्योंकि डेसी का मतलब होता है दस चूंकि इसके अंदर 10 symbols है इसलिए इसको decimal number system यूज करते हैं दस decimal number system बोलते हैं पर जो हमारा digital electronics है जो हमारा computer है उसमें यह decimal number system काम नहीं करता है उसके लिए हम जो number system यूज करत system क्या होता है बाई मतलब दो बाइनरी मतलब दो दो numbers का combination से जो हम कोई भी digit लिखते हैं कोई भी number लिखते हैं उसको बोलते हैं binary number system और इसमें दो symbols होते हैं 0 और 1 और कुछ लिए होता है दो symbols होते हैं 0 1 अब बात यहाती है कि binary number system ही क्यों यूज किया जाता है computer गंदर जैसा और DC voltage का मतलब उसको वह पांच वोल्ट DC पर काम करता है तो जैसा कि आपको पताओगे का IC है suppose करो कोई तो IC की जो यह pins है इन pins के उपर अगर आप signal चेक करोगे तो कोई केवल दो ही state होती है आइदर इस पे signal होगा या नहीं होगा पीसरी state तो कोई नहीं होगी या तो किसी भी point पर किसी भी pin के उपर अगर आप चेक करना चाहते हो तो उस pin के उपर आइदर signal होगा current होगा ठीक या नहीं होगा तो हमें दो ही state को रिप्रेजेंट करना है तो इसलिए हमें दो ही सिंबल तो हमने दो सिंबल कौन से लिए 0 और 1 जो appropriate है 0 का मतलब no signal कोई voltage नहीं है कोई current नहीं है वन का मतलब उस pin पे signal है 5 वोल्ट का signal है तो इसलिए इसमें दो ही state होती है इसलिए हम इसको binary number system से हम इसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं इसके लावा दो तीन number system और यूज होते हैं जो हम calculation के purpose से या और arithmetic purpose से यूज करते हैं वो कौन से होते हैं एक होता है आपका octal number system दूसरा होता है है आपका hexadecimal number system दो number system और यूज करते हैं कौन-कौन से octal और hexadecimal total हम चार number system पढ़ेंगे पहला हमने पढ़ा decimal दूसरा binary तीसरा octal 14 hexadecimal octal number system का मतलब होता है octal का मतलब होता है 8 hexa का मतलब होता है 6 decimal का मतलब होता है 10 तो total 16 hexadecimal number system में कितने number होता है 16 और octal में 8 तो 8 कौन-कौन से symbols होता है 0,1,2,3,4,5,6,7,0,2,7 hexadecimal में 0,1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब 10 तो होता नहीं है तो हम 10 की जगे हम क्या उज़ करते हैं A 11 की जगे B 12 की जगे C 13 की जगे D 14 की जगे E 15 की जगे F तो hexadecimal number system में 16 ये symbols उज़ करते हैं तो हमारे पास अब 4 number system हो गए Binary, decimal, octal and hexadecimal अब जब हमें एक ही number system पता था तो suppose करो हमने एक number लिखा हुआ है 1827 तो इसको हम क्या पढ़ेंगे हम इसको पढ़ेंगे 1820 and 71827 पर ये तब की बात थी जब हमें क्या एक ही number system पता था that was decimal number system पर अब हमारे ये combination हम hexadecimal में भी लिख सकते हैं अब हम्हेट की जगए six कर दूँ तो ये जूफ है हम हम audio में भी लिख सकते हैं क्योंकिmbol जींडी 0мен अग्ला सारे हैं सम्धूल में çaि से स्थेव्धि में हुज करते हैं यहीं सारे सिंपर्ण रर्षन यहीं सारे से सिंपर्ण में भी यूज करते हैं तो हम्में कैसे पता चलेगा नमबर हम लिखा हुआ है यह हमने Binary में डेसिमल में लिखा है कि Octal में लिखा है कि Hexa decimal में लिखा है तो उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा अब जब भी हम Digital Electronics में कोई भी number लिखेंगे तो साथ में उसका बेस उसके साथ में लिखेंगे अगर यह 10 बेस है इसका मतलब यह decimal में लिखा हुआ है अगर इसका बेस 8 है तो इसका मतलब यह octal में लिखा हुआ है इसका बेस अगर 16 है तो यह hexadecimal में लिखा हुआ है तो हम digital electronics में जब भी हम कुई number लिखेंगे तो हमें सबसे पहले यह चे डेसिमल में इसकी value अलग होगी, ठीक है, तो हम यह चारो number system पढ़ेंगे, अलग-अलग, अब इसमें में पढ़ना क्या है, एक number system से decimal से binary में, अगर कोई number हमें decimal में दिया हुआ है, तो उस number system को binary में कैसे convert कर सकते हैं, अगर हमें कोई number लिखा हुआ है, 8, यह है decimal में, और हमें यह कहा जाता है कि इस number को binary में कैसे लिखेंगे आप, ठीक है, तो इसका conversion कैसे किया जाता है, यह हम पढ़ेंगे, और किसमें-किसमें, decimal से binary में, binary से प्टल से बाइंट्रियों में यह सारे के सारे कनवर्जन हम पढ़ेंगे कि आपस में इसको कैसे करते हैं एक जांप पॉइंट वी से इसमें एक दो क्रेश्चिन जरूर आते हैं तो हम इसकी प्रेक्टिस होनी चीए हम नंबर दो तरीके के भी हो सकते हैं हम यह भी कंवर्जन किया जाता है और मिलते हैं उसको बसको ज्यादा अपने फ्रेंड्स के सासे शेयर करिए ताकि वह वी इस लॉग्डाउन में लेक्ट्यर्स पढ़ सके हैं और प्राक्टिस कर सके हैं इसके इतने के उपर बेस्ट जो questions होंगे वो भी मैं PDF form में आपको available कराऊंगा उसके लिए आपको Google Classroom जोईन करना पड़ेगा next lecture में आपको Google Classroom कैसे जोईन करना है वो मैं आपको बताऊंगा अब मेरा Google Classroom जोईन कर लीजिए उसमें आपको सारे इसके जितने questions होंगे important questions होंगे टुटोरियल्स होंगे वो सब आपको PDF form में मिल जाएंगे यू कन डाउनलोड और गर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं थैंक यू